तो आज मेरे पास है ये Zuzt jelly. तो jelly तो हम ऐसे ही खा जाते हैं, लेकिन आज इससे ना हम कुछ बनाएंगे मस्त। देखते ट्राई करते हैं, फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं कैसा बनता है और टेस्ट कैसा आता है मैं आपको बताऊंगी। तो इसके लिए पहले लेना है Zuzt jelly. कोई भी jelly आप ले सकते हो, लेकिन मेरे पास तो यही थी तो मैंने यही ले ली। उसको हम निकाल देंगे एक बाउल में और इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल के उसको हम गर्म कर देंगे, मीन्स के मेल्ट कर देंगे। पूरा मेल्ट नहीं होगा तो चलेगा, लेकिन थोड़ा बहुत उसको मेल्ट करना पड़ेगा। उसको अवन में भी आप कर सकते हो मेल्ट, या फिर कोई और बर्तन में निकाल के स्टील या फिर कोई भी उस पर भी आप मेल्ट कर सकते हो। उसके बाद ये जब गर्म होना तो उसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा ही अगर अगर पाउडर, क्योंकि ऑलरेडी ये jelly है तो उसके अंदर तो होगा ही, तो फिर हम इतना ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा सा ही डालेंगे। और देखो ये मैंने मेल्ट किया था, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत jelly नीचे रह गया है तो चलेगा, हमें ऐसा ही चाहिए। तो उसको रख देंगे हम फ्रिज में थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए। ये इतना एकदम सेट नहीं हुआ है, लेकिन हमें ऐसा ही चाहिए। थोड़ा सा और सेट हुआ होता तो थोड़ा अच्छा रहता, लेकिन चलेगा। आप है ना थोड़ा सा पाउडर और डालिएगा और उसको अच्छे से सेट कर दीजिएगा। और उसको ऐसे चम्मच से हिलाओगे ना तो अच्छे से उसका थोड़ा सा पीसीस हो जाएगा अपने आप ही। और फिर उसको हम डाल देंगे एक ग्लास में और उसके अंदर डालेंगे ये स्प्राइट, क्योंकि हम बनाने वाले हैं यहाँ पे, हम बनाएंगे jelly soda. तो अभी jelly और ये स्प्राइट दोनों का कॉम्बिनेशन कैसा लगता है हम टेस्ट करते हैं और देखते हैं। अच्छा लगेगा तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा और नहीं लगेगा तो फिर भी ट्राई करिएगा। <laughs> तो ये देखो हमारा jelly soda बन के रेडी हो चुका है। अभी देखते हैं टेस्टिंग में कौन है। आज है क्रिशा, तो क्रिशा करेगी टेस्ट और देखते हैं उसको कैसा लगता है। तो उसने टेस्ट किया तो उसको अच्छा तो लगा, टेस्ट मस्त था, लेकिन उसको थोड़ा स्वीट ज़्यादा लगा। तो jelly थोड़ी सी कम लेंगे तो परफेक्ट बनेगा। ओके, तो वीडियो पसंद आए तो please लाइक कीजिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब। Okay bye.